वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आर एस सर के यूट्यूब चैनल पर और हम सब लाइव हैं नई क्लास के साथ में। और ये जो क्लास आपकी होगी ये है आपके पास क्लास नंबर 33, ठीक है। मिशन 2021 का क्लास नंबर 33 है। और मैं आपको बता दूं कि जो भी बच्चे नए हैं ये आपका एक प्रैक्टिस सेशन है और कॉन्सेप्ट की क्लास के बाद में प्रैक्टिस सेशन यहाँ पर हम आपको डील करवाते हैं, ठीक है। चलो जी, मैं इंट्रोडक्शन स्टार्ट करता हूँ, तब तक सारे बच्चे आ जाए फिर स्टार्ट करेंगे क्लास। अगर किसी बच्चे को अनअकैडमी लर्निंग ऐप का पता नहीं हो तो मैं बता दूं, गूगल प्ले स्टोर पे जाके अनअकैडमी लर्निंग ऐप सर्च करिए, ऐसा आइकन आपको दिखेगा, वहां से आप इसको डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें। नाम पता भरने के बाद में ये कैटेगरी आपको चूज करनी है, NDA air force X Y navy category choose करें और इसके अंदर आपको आर एस सर का फोटो मिल जाएगा। और आर एस सर की जो क्लास होती है वहाँ पर एट ए एम पर होती है, सुबह आठ बजे सुपर 3000 टॉप 3000 क्वेश्चंस की सीरीज होती है, आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें। उसके बाद में अगर किसी बच्चे को अनअकैडमी पर प्लस का कोर्स अगर लेना हो तो ये आपके पास one month, three month, six month के चार्जेस हैं। और अगर आप ये वाला कोड अप्लाई करते हैं तो इससे आपको 10% ऑफ हो जाएगा आर एस आर लाइव। और ये एक ही कोड के साथ में आप मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश और रागा की जो पेड क्लासें हैं जिनके पैसे लगते हैं वो आप एक्सप्लोर कर पाओगे। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है टीम आर एस सर, और यहाँ पर हर क्लास का पीडीएफ और आपको क्लास का नोटिफिकेशन, कोई अपडेट अगर देना हो तो वो यहाँ पे प्रोवाइड आपको हो जाता है। ये हमारी टीम है टीम आर एस सर, जो आपके लिए तन मन धन से दिन रात लगी हुई रहती है। संडे हो या मंडे, कुछ ना कुछ तो आपको मिलता ही रहता है, ठीक है। चलो जी, ये हमारी क्लासेस का टोटल टाइमिंग है। इतनी क्लासें आपकी होती है, बैक टू बैक क्लासेस होती हैं शाम को पाँच बजे तक, है ना, चार से लेकर पाँच लास्ट वाली क्लास। तो आप ये देख लो कि ये वाली क्लासें आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। ये वाली क्लास आपके टू थर्टी पी एम पर, ये जो कॉन्सेप्ट इस क्लास में कॉन्सेप्ट होते हैं इसके प्रैक्टिस आपको टू थर्टी पी एम वाली क्लास के अंदर करवा देते हैं, ठीक है, ताकि आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से हो जाएं। चलो जी, आ जाओ भाई सारे के सारे बच्चे। और जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं आई लव माय पेरेंट्स का कमेंट करेंगे। उसके बाद में एक घंटे तक पेटी पैक होकर क्लास में आपको बैठना है और कॉन्सेप्ट के साथ में एक एक क्वेश्चन को उठाना है, उड़ाना है, है ना। और दूसरी बात मैं कहूँगा कि ये जो प्रॉपर्टीज़ ऑफ ट्रायंगल का चैप्टर है बहुत हार्ड है, लेकिन हार्ड तब है क्योंकि इसको फॉर्मूले याद करने में हमारे को बहुत जोर आता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको क्या बताऊंगा, कुछ फॉर्मूले ही रिवाइज कराऊंगा। फॉर्मूले रिवाइज करा दूं, उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं कि आपको जो मैंने फॉर्मूले बताए थे, एक तो एरिया का बताया था। अगर ये कोई ट्राइंगल आपके पास हो, इसके अंदर एंगल ए हो, ये बी हो और ये अगर सी हो, ये स्मॉल ए, ये स्मॉल बी, स्मॉल सी, तो इस ट्राइंगल का जो एरिया आपके पास होगा वो क्या लिखा था, याद करो मेरे साथ में, एक बटा दो A C A C sine B होगा। या फिर इसका जो एरिया होगा वो क्या होगा, एक बटा दो ये वाली साइड, ये वाला साइड और ये वाला एंगल, दो साइड और उनके बीच का एंगल का साइन है, ए बी साइन सी आ जाएगा। अगर ये दोनों साइड आप लेते हो तो एंगल आपको ये लेना पड़ेगा, क्या होगा, एक बटा दो बी सी साइन ए, ठीक है। तो इस तरीके से ये तो आपके पास क्या होगा, एरिया।
उसके बाद में मैंने आपको बताया था हाफ़ एंगल फॉर्मूले, हाफ़ एंगल फॉर्मूले। और हाफ़ एंगल फॉर्मूले अगर किसी बच्चे को देखे याद है क्या, रिवाइज कर लो फटाफट से। हाफ़ एंगल फॉर्मूले याद होने चाहिए आपको, बहुत ही काम की चीज़ है सर, है ना। हाफ़ एंगल फॉर्मूले याद होने चाहिए आपको, हार्ड नहीं है बेटा, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हो ना तब हार्ड लगता है आपको। हाफ़ एंगल फॉर्मूलों में सबसे पहले मैंने आपको बताया साइन ए बाई टू, तो साइन के अंदर खुद की वाली से दुश्मनी होती है, इसका मतलब ये आ जाएगा ए के सामने वाली से दुश्मनी, मतलब S minus B S minus C upon आपके पास होता है बी सी, ये होता है आपके पास किसका formula, sine A by two का। सेम इसी तरीके से अगर मैं लिखूं आपके पास साइन बी बाई टू का, तो इसके अंदर बी के सामने वाली साइड स्मॉल बी आएगी, स्मॉल बी वाली इसके अंदर नहीं दिखेगी फॉर्मूले में, स्मॉल बी फॉर्मूले में नहीं दिखेगा। इसका मतलब क्या आएगा, S minus A S minus C upon क्या आएगा आपके पास ए सी और पूरे का स्क्वायर रूट, सेम ऐसा का ऐसा। और सर कोस के अंदर जो आपके पास हाफ एंगल फॉर्मूला होता है ना, इसको खुद वाले से प्यार होता है, S S minus A upon आपके पास हो जाता है B C, S S minus A upon B C, ये फॉर्मूला होता है सर किसका, कोस ए बाई टू का। सेम इसी तरीके से कोस बी बाई टू का जो फॉर्मूला होता है, खुद वाली से प्यार होगा, S S minus B upon क्या होगा, ए सी होगा। लेकिन ये टेन है ना, ये बहुत ही खतरनाक आदमी है। टेन के अंदर क्या होता है जरा देखिएगा, टेन के अंदर क्या होता है कि सर टेन के अंदर sine A by two upon cos A by two अगर अपन करते हैं तो ये होता है आपके पास S minus B S minus C upon S S minus A. ये मैंने फॉर्मूला आपको लिखाया था किसका, टेन ए बाई टू का फॉर्मूला लिखाया था, याद आ रहा होगा है ना, हाँ याद आ रहा होगा। टेन ए बाई टू का फॉर्मूला ये है। इसका एक फॉर्मूला मैंने वो लिखवाया था, मैंने कहा था इसको एस एस माइनस ए से ऊपर नीचे प्रोडक्ट कर दो, एस एस माइनस ए से ऊपर नीचे जब प्रोडक्ट करोगे तो ऊपर क्या बन गया कि सर ऊपर तो ट्राइंगल का ये, ऊपर तो ट्राइंगल का क्या है, एरिया है, और नीचे आपके पास क्या है, S S minus A del upon S S minus A, ये टेन ए बाई टू का फॉर्मूला। अगर मैं लिखूं टेन बी बाई टू का फॉर्मूला तो आप क्या बताओगे कि सर वो होता है del upon S S minus B, ये होता है टेन बी बाई टू का फॉर्मूला। आ गई होगी बात समझ में, ठीक है। अगर लिखना चाहूँ मैं, अगर कहूँ कि कोट बी बाई टू का बताओ तो इसका उल्टा कर देना और वो क्या आएगा, S S minus B upon del, मतलब एरिया। तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी। फिर मैंने आपको बताया था कैपिटल आर का फॉर्मूला, और कैपिटल आर का जो फॉर्मूला था वो क्या था आपके पास, A B C upon four into del. क्या था, A B C upon four into del, ये कैपिटल आर का फॉर्मूला था। और एक मैंने जो फॉर्मूला आपको बताया था स्मॉल are का, वो क्या था, डेल अपॉन एस, और एक आर का जो फॉर्मूला था वो ऐसा था आपके पास four, four R sine A sine B sine C. तो ये चीजें आपको याद आ गई होगी, इतने फॉर्मूले आपके काम में आएँगे। आ गई क्या बात समझ में? हाँ, A B C upon four into del, ठीक है।
चलो जी, हाँ जी स्टार्ट करते हैं। ये पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, sine A by two, sine A by two बताओ फटाफट से, साइन ए बाई टू किसके बराबर होगा? साइन ए बाई टू लगाओ फॉर्मूला, फॉर्मूला याद रहना चाहिए, फॉर्मूलों का खेल है, फॉर्मूलों का खेल है। अभी अभी मैंने बताया था कि साइन को खुद वाली से बिल्कुल नहीं बनती भाई साहब साइन की तो। अब साइन की अगर नहीं बनती तो साइन ए बाई टू जो आपके पास होगा इसका फॉर्मूला लिख देता हूँ। साइन ए बाई टू का फॉर्मूला क्या होगा? S minus B S minus C upon क्या होगा? बी सी होगा। अब कहोगे बच्चा कि एस क्या होता है सर? कि एस जो होता है वो होता है ए प्लस का बी प्लस का सी अपॉन टू होता है सर, ये होता है आपके पास एस। अब तो कैलकुलेट कर लो मेरे भाइयों फटाफट से। अरे अच्छा अच्छा, आ भी गया बच्चों के आंसर। सी बोल रही है पब्लिक, हाँ सी बोल रही है जनता भाई। चलो जी, क्वेश्चन नंबर वन का बच्चों ने आंसर दे दिया, फोड़ दिया भाई। A plus B plus C अगर आप अपॉन टू करोगे तो इसका मतलब सर सोलह प्लस का चौबीस प्लस का बीस अपॉन आपके पास आएगा टू। इसका मतलब सर एस बराबर आपके पास कितना आ गया तीस। और एस अगर आप यहाँ पे रखते हो, वैल्यू रखते हो, तीस में से आपके पास बी जाएगा छः और जाएगा तो दस, और आपके पास बी इंटू सी मतलब चौबीस इंटू बी सी आ जाएगा। ये आपका इससे कटा दो बार, ये आपके पास इससे तीन और ये आपके पास आठ, एक बटा आठ का मतलब दो, एक बटा दो अंडर रूट दो। सही बात है बेटा, फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे। अभी भी अगर किसी बच्चे के पास फॉर्मूले नहीं हो तो पड़ोसन से ले आओ। अरे मतलब पड़ोस के अंदर आपकी किताबें रखी हुई होगी, उनके अंदर फॉर्मूले रखे हुए होंगे, उठा लाओ फटाफट से, है ना। हाँ कहीं पे लिख रखा होगा, देख लो, नहीं तो पूरी फिर लेक्चर के अंदर परेशान होते रहोगे। हाँ देख के भी दो चाहे कैसे भी दो, आंसर दो आप। चलो जी, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, जवाब दो। <laughs> अच्छा अच्छा, तभी मैंने देखा यार इतनी जल्दी कैसे कर दिया, कल नमूना बताया था मैंने। हाँ जी, अरे बताओ बताओ बेटा क्या होगा आपके पास? Cos C by two cos B by two का फॉर्मूला लगाओ, formula as it is formula है, बस स्क्वायर करना है। और जवाब दीजिए, देखिए कौन सा ऑप्शन, दूसरे में भी सी, क्या बात है यार, बच्चे इंटेलिजेंट हो गए, फॉर्मूले याद कैसे हो गए इनको कि सर कोस को तो खुद वाली से प्यार होता है, और जब खुद वाली से प्यार होगा तो कोस सी बाई टू का फॉर्मूला क्या होगा बेटा? ये होगा sir S S minus C upon क्या होगा ए बी, ऐसा होगा सर फॉर्मूला। लगाइए सर, तो लगाते हैं यहाँ पे B into cos square, square से ये स्क्वायर रूट हट जाएगा, इसका मतलब sir S S minus C upon क्या आएगा ए बी, इसका मतलब सर बी से तो बी कटा, प्लस का सी और उसका यहाँ पे बी आ रहा है ना कैपिटल बी, तो यहाँ पे स्मॉल बी आ जाएगा, और स्क्वायर करोगे S S minus B upon क्या आ जाएगा ए सी, इससे ये कटा आपका।
अब इन दोनों के अंदर से बताओ क्या कॉमन है कि सर एस कॉमन है और एक आपके पास ए नीचे आ जाएगा और क्या आ जाएगा S minus C plus S minus B ऐसा आएगा। तो सर एस और एस कितना हो गया, टू एस हो गया। और टू एस की वैल्यू क्या होती है कि सर वो होती है आपके पास एस अपॉन ए तो बाहर ही है और टू एस का मतलब ए प्लस का बी प्लस का सी, और इसमें ऑलरेडी माइनस का बी है और माइनस का सी है, ये दोनों इससे कट गए, ए से ए कट गया, तो क्या बच गया आपके पास, एस आंसर बच गया है। नमूने वाला सवाल ही है। चलो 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 कोई बात नहीं, मुझे याद तो है, मतलब अपने आप को याद तो है, ये भी करवाया था फिर मैंने। चलो देखिए बताओ इसका आंसर क्या होगा, किसी ट्राइंगल की साइड्स आपके पास ये है, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। चलो चलो बहुत बढ़िया, कल करा दिया था। चलो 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 ये भी कल करवा दिया था। क्या आप देखो कि ये आपके पास एक राइट एंगल ट्राइंगल बनेगा, समकोण त्रिभुज। चलो जी ये वाला नहीं करवाया था, ये भी करवा दिया था, चलो ये नहीं करवाया होगा। <laughs> चलो जी बताओ, ये कैपिटल आर बताना है इस क्वेश्चन में, कैपिटल आर बताना है। इस चैप्टर के क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, ध्यान रखना है ना, इस चैप्टर के क्वेश्चन बहुत कम मिलते हैं। तो ये मान के चलो जितने मैं करवा रहा हूं उन्हीं को बार बार कर लेना, फॉर्मूले याद कर लेना, आपका काम निकल जाएगा आराम से। इसमें साइन या कोसाइन फॉर्मूले का ही डायरेक्ट आंसर आता है। चलो ये भी आ गया है। चलो आपको कैपिटल आर पूछा था, और सर कैपिटल आर क्या होता है? सर कैपिटल आर होता है A B C upon four into del. क्या होता है? A B C upon four into del. और ये डेल क्या है कि सर ये हीरो वाला फॉर्मूला, मिथुन वाला formula, S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ये हीरो का फॉर्मूला होता है। लगाओ सर, एस की वैल्यू होती है A plus B plus C upon two, इसका मतलब तेरह प्लस का चौदह प्लस का पंद्रह बटे आपके पास दो, सत्ताईस में पाँच जोड़ोगे बत्तीस बयालीस, इसका मतलब सर कितना आएगा इक्कीस, और इक्कीस अगर आप यहाँ पे रखोगे तो डेल बराबर आपके पास क्या आएगा इक्कीस इंटू आपके पास कितना आएगा आठ इंटू आपके पास सात और इंटू आपके पास छः, और इसकी वैल्यू आप निकाल लो कितनी होगी इसकी वैल्यू, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास तीन इंटू सात इंटू चार इंटू दो इंटू सात इंटू छः, इसका मतलब ये तीन और ये दो और ये छः, इसका मतलब छः बाहर और एक सात बाहर और एक दो बाहर, तो कितना आया आपके पास डेल बयालीस दूना एटी फोर आया। तो इसका मतलब आर बराबर आपके पास आ जाएगा तेरह इंटू चौदह इंटू पंद्रह बटे आपके पास फोर इंटू एटी फोर, ठीक है, कर सकते हो आराम से, करवा दिया था ना ये। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, इसके अंदर सी ऑप्शन राइट है। चलो सर आगे चलते हैं, आगे वाला क्वेश्चन, आगे वाला क्वेश्चन लो जी, ये नहीं करवाया था, अब बताओ, अब आओ, अब आओ रोड पे, फटाफट से बताओ आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये नहीं करवाया, ये नहीं करवाया, बताओ फटाफट से क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। आपको बताना है त्रिभुज की जो भुजाएं हैं वो किस प्रोग्रेशन में होगी, बोलिए फटाफट से बोलिए किस प्रोग्रेशन के अंदर होगी। आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा होगा। क्या बात है यार, बच्चे होशियार हो गए क्या, इतने होशियार हो गए।
एक दिन के अंदर क्वेश्चन कर लिए बच्चों ने भाई साहब, है ए पी जी पी, ये नहीं हुआ था, ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ है बेटा, ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ है, इससे पहले वाले क्वेश्चन हो चुके थे कि सर यहाँ पे कोस सी बाई टू का अगर मैं फॉर्मूला लगाऊंगा तो कोस सी बाई टू का जो फॉर्मूला है वो क्या होगा आपके पास, कि वो होगा sir S S minus S S S minus C upon क्या होगा आपके पास, ए बी होगा, ठीक है, स्क्वायर करने के बाद में, प्लस आपके पास C into cos square A by two, तो वो क्या होगा S into S minus A upon क्या होगा, बी सी होगा, ऐसा होगा। तो यहां से आपके पास सी से ये सी गया, इसके अंदर ये ए से ए गया, और एस अपॉन बी ये तो आ गया बाहर, और ये दोनों आपके पास एस माइनस सी प्लस आपके पास एस माइनस ए बच गया। इसका मतलब सर एस अपॉन बी और into two S minus A minus का सी, और बराबर में आपको दे रखा है बी क्या है, थ्री बाई टू दे रखा है। सर एस की वैल्यू जब मैं यहाँ पे A plus B plus C रखूंगा तो क्या आया, एस अपॉन बी और क्या बच जाएगा आपके पास बी, और इक्वल टू आपके पास थ्री बी अपॉन टू बच जाएगा। सर ये बी से ये बी गया, और ये जो टू है क्या था यहाँ पे, है ना, सही है ना बेटा, तो ये आपके पास टू इधर क्रॉस मल्टी, बी से बी कैंसिल हो गया, ये टू को आप इधर मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास क्या आ जाएगा टू एस इक्वल टू, कहीं ना कहीं मिस्टेक हो गई, कहीं ना कहीं मिस्टेक हो गई, एक मिनट फिर से सोल्व करता हूं मैं भाई। चलो जी देखते हैं फिर से। Cos square C by two जो आपके पास होगा वो क्या होगा, S S minus C upon A B, और दूसरा वाला होगा आपके पास C into cos square A by two, तो वो होगा S S minus A upon होगा आपका बी सी, और equal to three B by two है। ये सी से सी गया और ये आपके पास ए से ए गया, तो एस अपॉन बी जो है वो आपके पास बाहर S minus C plus S minus A, ऐसा एस और एस होगा टू एस, टू एस की value A plus B plus C, तो क्या बचेगा आपके पास बी, मतलब एस बचेगा, बराबर आपके पास क्या है थ्री बी अपॉन टू है, ऐसा। एस की वैल्यू रखो, टू से मल्टीप्लाई करो, एस की वैल्यू भी क्या होती है ए प्लस का B plus C upon two और इक्वल टू आपके पास थ्री बी अपॉन टू, ये टू से टू गया, एक बी जब इधर ट्रांसफर होगा तो इधर आपके पास टू बी बचेगा, और टू बी बराबर ए प्लस सी आया, इसका मतलब ए पी है, ए पी है, ठीक है। हाँ जी, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन आपके पास राइट है। आगे चलिए, फिर आगे चलिए, स्मॉल are की वैल्यू बतानी है, 18, 24 और 30 अगर आपके पास हो तो स्मॉल are की वैल्यू, और स्मॉल are के लिए फॉर्मूले आपको याद होंगे, है ना, स्मॉल are के लिए फॉर्मूला आपको याद होगा, क्या होगा बताओ, बताओ फटाफट से। स्मॉल are के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है del upon S, del upon S. कल एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर इन दोनों में रिलेशन बताओ, है ना, कैपिटल आर और स्मॉल are में, वो भी बता देता हूँ। कैपिटल आर बराबर क्या था, A B C upon four into del था, है ना, और स्मॉल are के बराबर होता है डेल अपॉन आपका एस, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो capital R into small R बराबर डेल से डेल कटेगा और ये आ जाएगा आपके पास A B C upon four into S. देख लो भाई, ये स्मॉल are और कैपिटल आर के अंदर रिलेशन है, लिख लेना इसको, है ना। Capital R into small R बराबर A B C upon four into S होता है। समझ गए? ठीक है, इसका आंसर कितना आया? अच्छा, डेल की वैल्यू निकालो पहले, 18, इन सबको अगर ऐड करोगे 8 और 4 12 और 3 3 6 1 7, डिवाइड करोगे तो आपके पास कितना आएगा 36। एस की वैल्यू आपके पास ही आ गई, और आप डेल की वैल्यू भी निकालनी है। डेल की वैल्यू क्या होगी आपके पास, S, S minus A, S minus चार, छः और छः बारह इंटू आपके पास छः, इस पूरे का स्क्वायर रूट कर दो आप, है ना, इसका स्क्वायर रूट कर दो तो ये आएगा आपके पास क्या, छः इंटू छः इंटू छः दो सौ सोलह, ये आपके पास आया डेल, है ना, डेल की वैल्यू, और डेल की वैल्यू रखोगे छः इंटू छः इंटू छः अपॉन एस की वैल्यू कितनी है छत्तीस, तो आपके पास स्मॉल are की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छः आ जाएगी। सही बात है। चलो जी, पहला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बताइए, अगला question cos square B C cos square A by two, A C cos square B by two और A B cos square C by two, इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी? बहुत ही शानदार सा सवाल है, ठीक है, बोलो फटाफट से। ये वाला क्वेश्चन नहीं हुआ था बेटा पहला। चलो जी, बहुत बढ़िया है, पहला आंसर आपके पास आ गया है ना। क्वेश्चन फॉर्मूले ध्यान रखो, अपने आप क्वेश्चन बनते जाएँगे। एपी में हो तो अच्छा अच्छा <laughs> हाँ जी, बताओ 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 क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, कौन सा ऑप्शन होगा? आप देखो यहाँ पर आपको जो वैल्यू रखनी है वो कैसे रखोगे आप, बी सी और cos square A by two अगर आप करते हो तो वो होगा आपके पास S S minus A upon B C होगा, ठीक है। स्क्वायर रूट हट जाएगा स्क्वायर करने से। पहला क्या आया, S S minus A, same इसी तरीके से दूसरा आएगा एस एस माइनस बी और तीसरा आएगा एस एस माइनस सी, ऐसा आएगा। समझ गए बात को? इन सब के अंदर से एस कॉमन ले लो, एस कॉमन लोगे तो क्या आएगा आपके पास, इन सब के अंदर से ये आएगा आपके पास थ्री एस माइनस का ए माइनस का बी माइनस का सी, और ये जो आपके पास थ्री एस है इसको एस प्लस का टू एस लिखो, एस प्लस का टू एस लिख दिया आपने, और ये जो टू एस होता है इसकी वैल्यू होती है A plus B plus C, जो कटेगा किससे, इससे, और ये एस और एस मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, एस स्क्वायर, क्या हो जाएगा आपके पास, एस स्क्वायर। इसका मतलब आपके पास पहला ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन होगा। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? पहला ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा, इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन राइट होगा। बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है बेटा, है ना, केवल फॉर्मूला पुट करना है और आंसर आपका आ जाएगा। आगे चलिए सर, आगे चलिए, केवल फॉर्मूला पुट करो आंसर आएँगे, फॉर्मूला पुट करो और आंसर आ जाएँगे। बताओ एस स्क्वायर ही तो बताया मैंने, एस स्क्वायर ही तो आएगा आंसर, मैंने क्या लिखा है, एस स्क्वायर ही आएगा। चलो जी, हाँ जी, आगे वाला क्वेश्चन, आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यहाँ पे sine A by two, sine B by two, sine C by two की वैल्यू रखनी है। और बहुत बढ़िया काम ये होगा कि आप इसका स्क्वायर कर दो, तो और ही फायदा हो जाएगा। आप स्क्वायर कर दो, है ना, स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, four sine square A by two और sine square C by two और equal to sine square B by two आपके पास आएगा, ठीक है, ऐसा। तो यहाँ पे साइन ए बाई टू की वैल्यू रखेंगे, four into sine A by two की वैल्यू क्या होगी आपके पास, इसको तो खुद वाली से दुश्मनी है ना, S minus B S minus C upon होगा आपके पास बी सी, ये तो आया साइन की वैल्यू। और साइन सी बाई टू की वैल्यू ये होगी सर आपके पास S minus A S minus B upon होगा आपके पास ए बी, ये लिख दी मैंने सी बाई टू की वैल्यू। और बी बाई टू की वैल्यू क्या होगी, S minus A S minus C upon होगा ए सी। लो जी, अब कर लो मल्टीप्लाई, एस माइनस ए से ये एस माइनस ए गया, एस माइनस सी से ये एस माइनस सी गया, ये ए से आपका ये वाला ए गया और इस सी से आपका ये वाला सी गया। आ गई होगी बात समझ में इतनी तो। अब आप क्या करोगे, ये बचा केवल आपके पास ये दो बचा, four into S minus B और एस माइनस बी को मल्टीप्लाई करोगे, एस माइनस बी का स्क्वायर, ये बी और बी, बी स्क्वायर और बी स्क्वायर को मैंने इधर ट्रांसफर कर दिया। आई बात समझ में। अब क्या कर लो, आप दोनों साइड स्क्वायर रूट कर लो, तो ये आ जाएगा two into S minus B और बराबर आपके पास कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा। इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे टू एस माइनस का टू बी बराबर क्या आएगा, बी। समझ गए बात को। यहाँ पे टू एस की वैल्यू रख दो भाई, टू एस की वैल्यू रखोगे, ये आ रहा है आपके पास टू एस माइनस का टू बी बराबर बी, और टू एस की वैल्यू क्या होगी, ए प्लस का बी प्लस का सी माइनस का टू बी बराबर बी। इसमें से एक भी कम होगा, उधर जाके आपके पास टू बी बराबर ए प्लस सी, और टू बी बराबर ए प्लस सी का मतलब ये भी सर ए पी में है, ये भी सर आपके पास ए पी में है। पहला ऑप्शन राइट होगा सर, पहला ऑप्शन राइट होगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है बस, थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है। एपी के अंदर है, एपी में। चलो जी आगे चलते हैं, थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है, ओनली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, और इसका जवाब देना। अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, A square minus B square upon sine A plus sine B, B square minus C square upon sine B plus sine C, C square minus A square upon sine C plus sine A. हाँ जी, जीपी वाले तुक्के लगा रहे थे। <laughs> हाँ जी, जवाब दो, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? आपको देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग अंदाज से करना है, ठीक है ना, वो समझना कि सर अपन ऐसा पढ़ते हैं कि sine A upon small A होता है, इसके बराबर में कांस्टेंट होता है। तो आपने साइन ए के बराबर ए के मान लिया, या तो आप ए की जगह रख दो, ए बराबर के साइन ए रख सकते हो आप, ऐसा रख सकते हो। यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, के को बाहर निकाल लो आप, इसका मतलब स्मॉल ए की जगह आप डायरेक्ट ऐसा रख सकते हो, साइन स्क्वायर ए माइनस का साइन स्क्वायर बी अपॉन आपके पास क्या है, साइन ए प्लस का साइन बी। समझ गए? मैंने इसकी जगह वैल्यू रखी है, स्मॉल ए की जगह अपन साइन कैपिटल ए और बी की जगह साइन कैपिटल बी रख सकते हैं। दूसरा आपके पास जो है ये है B square minus C square, तो ये आएगा आपके पास साइन स्क्वायर बी माइनस का साइन स्क्वायर सी अपॉन आपके पास sine B plus sine C. जरा देखो तो सही, अरे तीसरे को रहने दो, ऐसे बन जाएगा। देखो इसको एक बार प्लस में और एक बार माइनस में लिखा जा सकता है क्या, कि सर इसको लिख देंगे हम sine A plus sine B और क्या लिख दिया जाएगा, साइन ए माइनस का साइन बी लिख दिया जाएगा इसको, समझ गए। और नीचे जो टर्म आपके पास है वो है आपके पास sine A plus sine B plus, इसको क्या लिखोगे, सेम ऐसा का ऐसा लिख दिया तो इससे तो ये कैंसिल हुआ। तो पहला तो बचा क्या आपके पास साइन ए माइनस का साइन बी, क्या बचा कि सर साइन ए माइनस का साइन बी। दूसरा क्या बचेगा, दूसरा बचेगा साइन बी माइनस का साइन सी। तीसरा क्या, साइन सी माइनस का साइन ए बचेगा। बोलो आया, ये आपके cancel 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 और बराबर में क्या बचा, जीरो। लो जी, अरे आया कि नहीं आया समझ में, है लल्लन टॉप लग गया क्वेश्चन। हाँ इजी बन जाते हैं जब सॉल्यूशन करने बैठोगे तब सिंपल बन जाएंगे क्वेश्चन। चलो जी आगे बढ़ता हूं मैं, इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो जीरो आएगा। आगे वाला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। चलो जी, ट्रायंगल एबीसी में बी प्लस सी बराबर है थ्री ए और cot B by two cot C by two का वैल्यू आपको बताना है। Cot B by two cot C by two का वैल्यू किसके बराबर होगा बताइए। Cot B by two cot C by two का वैल्यू किसके बराबर होगा? टेन वाले जो फॉर्मूले है ना उन्हीं से कर लो, हो जाएगा उनसे। किसके बराबर होगा, इसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी बताओ जरा। ए बराबर बी बराबर सी बराबर 90, क्या बात है यार, हैं तीनों एंगल 90 मान लिए तो ये त्रिभुज बन गया क्या? जरा समझना कि कोट बी बाई टू का फॉर्मूला क्या होगा। कोट बी बाई टू का formula, cot C by two का formula, cot B by two को लिखेंगे अपन cos B by two upon sine B by two. तो कोस बी बाई टू के अंदर आपके पास क्या होता है, वो होता है एस एस माइनस बी, और जो बच जाते हैं वो नीचे आ जाते हैं, तो वो हो गया आपके पास एस माइनस ए और एस माइनस सी। ये तो हुआ कोट बी बाई टू का स्क्वायर रूट आता लगाएंगे भी। कोट सी बाई टू का कितना होगा सर, कोट सी बाई टू का होगा एस, एस माइनस आपके पास सी और एस माइनस ए और एस माइनस बी, ऐसा होगा। लो जी ये हो गया आपका काम, समझो कि सर एस माइनस सी तो इससे कट गया, एस माइनस सी तो एस माइनस बी सर इससे कट गया, और ये दोनों का स्क्वायर हो गया। इसका मतलब सर इसको ऐसा लिख दूं तो कोई गड़बड़ है क्या? नहीं है sir. S upon S minus A लिख दिया सर इसको। आई बात समझ में? इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर सकते हो आप, टू से अगर इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा टू एस अपॉन आपके पास टू एस माइनस का टू ए, ऐसा आपके पास आ जाएगा। आई बात समझ में? तो अपन वैल्यू रखेंगे इसकी जगह, टू एस की वैल्यू क्या होती है सर, कि ये होती है sir A plus B plus C, और इस टू एस की वैल्यू की sir A plus B plus C, और माइनस आपके पास कितना टू ए। आप देखो इस बी प्लस सी की वैल्यू भगवान ने दे रखी है आपको कितनी है थ्री ए, और इसकी भी वैल्यू कितनी है थ्री ए। यहाँ पे पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा ए प्लस का थ्री ए, और यहाँ पे यदि अपन थ्री ए लिखेंगे तो थ्री ए और A four A, four A minus का टू ए आ जाएगा। इसका मतलब आपके पास ऊपर तो आया फोर ए, नीचे आया टू ए, इसका मतलब आप डिवाइड करोगे तो दो बच गया भगवान की दया से, हैं? <laughs> अरे आया कि नहीं आया? दो आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आ गई बात समझ में? हाँ, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपके पास सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ता हूं मैं। आगे वाला क्वेश्चन ये रहा आपके पास, ये रहा आपके पास। यहाँ पे जो दे रखा है ना वो समझ जाना, डेल दे रखा है एरिया, यहाँ पे आपके पास del area, area into cot A by two plus cot B by two into cot C by two. बोलो भाई क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर बोलो। आराम से करिए, फॉर्मूलों को याद करिए। मैंने आपको दो टाइप के फॉर्मूले बताए थे, याद हो तो, है ना, कि sir tan A by two का फॉर्मूला मैंने एक दूसरी टर्म में बोला था आपको, क्या टेन ए बाई टू का फॉर्मूला सर होता है del upon S S minus A, ये फॉर्मूला बताया था, डेराइव करके बोला था। Del upon S S minus A जो होता है वो उसके सामने वाली साइड नीचे से माइनस हो जाती है। सेम इसी तरीके से टेन बी बाई टू का बोला था मैंने, क्या कि sir del upon S S S minus B, ये बोला था। समझ गए? चलो जी अब देखिए और जवाब दीजिएगा। कोट की अगर अपन कैलकुलेशन करेंगे तो ये उल्टा पुल्टा हो जाएगा। इसका मतलब सर डेल इंटू इसको अगर अपन सोल्व करेंगे तो S S minus A upon del plus आपके पास S into S minus B upon del plus आपके पास S into S minus C upon del, ऐसा। तो सर ये डेल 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 नीचे से कॉमन आके इससे कैंसिल, और एस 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 तीनों में से यदि अपन कॉमन ले लेंगे तो ये बच जाएगा three S minus A minus का बी माइनस का सी। बोलो आया। अब इस एस को वही बात है, आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, एस स्क्वायर। एस स्क्वायर आपके पास क्वेश्चन का राइट आंसर। बेटा इसका तो आपको फॉर्मूला से ही करना पड़ेगा, इसका कोई लॉजिक नहीं है, आपको इसी तरीके से करना पड़ेगा, इसका कोई ट्रिक नहीं है। समझ गए?
आगे बढ़ते हैं, आगे वाला सवाल ये रहा। आगे वाला सवाल केवल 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 आपको जो फॉर्मूला लिखना है वो साइन ए बाई टू का, साइन ए बाई टू का आप फॉर्मूला लिखिए और डायरेक्ट आपके पास आंसर आएगा। और बिल्कुल सीधा सा सवाल है, बिल्कुल सीधा सा। यहाँ पर फॉर्मूले जिसको याद है ना, ये फॉर्मूले याद हो गए, प्रैक्टिस करते करते फॉर्मूले याद हो जाते हैं। हाँ जी बताओ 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 बताओ, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? कि सर इस क्वेश्चन को अपन इस तरीके से कर लेंगे कि x के बराबर साइन स्क्वायर आपके पास दे रखा है, sine square A by two दे रखा है, तो इसके s माइनस का b, s माइनस c और x into sine square A by two का मतलब होगा आपके पास क्या, s minus b, s minus c upon होगा आपके पास बी सी। ये हो गया सर साइन स्क्वायर में। तो आप देखो कि सर s माइनस बी से ये कट गया और s माइनस सी से ये कट गया, इसका मतलब आपके पास x के बराबर क्या बच गया, बी सी, x के बराबर क्या आ गया, बी सी। इसका मतलब पहला ऑप्शन आपके पास राइट है, आ गया। चलो जी पहला ऑप्शन सही है। आगे वाला question cos B by two की वैल्यू निकालनी है, कॉस बी बाई टू की वैल्यू निकालनी है और बिल्कुल साधारण है यार, केवल फॉर्मूला है। कॉस बी बाई टू का लगाइए फॉर्मूला और निकालिए answer. Cos B by two, cos B by two की वैल्यू निकालनी है। हाँ जी बताओ फटाफट से, कॉस बी बाई टू की वैल्यू आपके पास क्या होगी, फटाफट से बताइएगा। कॉस बी बाई टू का वैल्यू क्या होगा, कॉस बी बाई टू का वैल्यू फटाफट बताओ कि sir cos B by two के लिए फॉर्मूला क्या होता है कि सर वो होगा आपके पास S S minus B upon S S minus B upon A C होगा। अब आपको एस की वैल्यू निकालनी है, दोनों को एस की वैल्यू तीस आ जाएगी, दोनों को जोड़ के दो का डिवाइड करेंगे तो तीस इंटू आपके पास छः बटे सोलह इंटू बीस ऐसा आपके पास आ जाएगा। ये इससे कटेगा और आपके पास समझ गए कितना नाइन अपॉन, अच्छा कॉस बी बाई टू कहीं मिस्टेक कर दी क्या मैंने, S S minus B upon A C, S S minus B upon A C, S की जो वैल्यू आपके पास आएगी कितनी आएगी, चालीस आएगी क्या, साठ तीस आएगी, सही है, तीस और इंटू छः बटे आपके पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है, पहला ऑप्शन। अच्छा अच्छा एक चार और बचा हुआ था, एक चार और बचा हुआ था, इसका मतलब तीन बटे चार, तीन बटे चार सही है, तीन बटे चार पहला ऑप्शन सही है, पहला ऑप्शन सही है, है ना। चलो जी आगे चलिए, फिर आगे वाला क्वेश्चन ये रहा, अगर एबीसी समांतर श्रेणी में है, अगर एबीसी समांतर श्रेणी में हो तो इसकी वैल्यू आपको बतानी है, केवल as it is formula put करो और आंसर आएगा, फॉर्मूला पुट करो और आंसर आएगा।
बोलो क्या होगा आपके पास इस क्वेश्चन का सही आंसर? क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर? केवल फॉर्मूला पुट करना है। इसके बाद में होगा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, कल से प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट हो जाएगा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का। चलो जी समझना कि sir sine A by two के लिए फॉर्मूला लिखेंगे क्या कि सर ये होता है आपके पास S minus B S minus C upon होगा आपके पास बी सी। ये साइन ए बाई टू का, साइन सी बाई टू का कितना स्क्वायर रूट लगाते नहीं ना, और इसका फॉर्मूला होगा साइन सी बाई टू का होगा S minus A S minus B upon होगा आपके पास ए बी होगा, है ना, इसका स्क्वायर रूट। और नीचे साइन बी बाई टू का अगर आप लिखोगे तो वो क्या आएगा आपके पास एस माइनस ए और एस माइनस सी अपॉन होगा आपके पास ए सी, और इस पूरे का स्क्वायर रूट ऐसा। तो जरा कैंसिल करिएगा कि ए से तो सर ये ए गया, सी से आपका ये सी गया, एस माइनस ए से ये गया, एस माइनस सी से ये गया, इसका मतलब ये आएगा पूरा S minus B upon B square B आया। और आपको दे रखा है ए बी सी समांतर श्रेणी में है, तो क्या होगा कि ये होगा सर टू बी बराबर ए प्लस का सी। और इस एस की वैल्यू यहाँ पे अगर अपन रखते हैं, दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, ऐसा ऐसा कर देता हूँ, ठीक है। तो आपके पास इस टू एस की वैल्यू कितनी कि sir A plus B plus C और माइनस आपके पास कितना टू बी अपॉन कितना टू बी। तो यहाँ पे इस ए प्लस सी की वैल्यू कितनी आ रही है टू बी, टू बी और एक ये वाला थ्री, थ्री में से एक जाएगा बी अपॉन टू बी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वन बाई टू, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है, बी ऑप्शन सही आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे वाला क्वेश्चन ये रहा। चलो जी ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, आपको केवल फॉर्मूले के अंदर घुमाया है, फॉर्मूले के अंदर घुमाने की कोशिश करिए भाई, फॉर्मूले के अंदर घुमाने की कोशिश करी गई है आपसे। चलो जी देखो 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 फटाफट से आपको फॉर्मूले के अंदर घुमाया है, फॉर्मूले के अंदर। चलो चलो कोई बात नहीं, हाँ बिल्कुल आ जाता है, कई बार आ जाता है एंगल अगर आप पुट करते हो ना तो आ जाता है। कि सर यहाँ पे थोड़ा सा लोचा क्या है भाई साहब, मैंने आपको नेपियर एनालॉजी पढ़ाई थी क्या, नेपियर एनालॉजी, अरे नेपियर एनालॉजी या फिर टेंजेंट रूल, टेंजेंट रूल या नेपियर एनालॉजी, वही तो बात है टेंजेंट रूल वाली। तो टेंजेंट रूल वाली बात ये थी कि सर टेंजेंट का फॉर्मूला अगर मैं यहाँ पे b minus का c by two अगर लिखता हूँ ना टेंजेंट में, है ना, तो ये सर आपके पास होता है b minus का c upon b plus c, और एक्चुअल में यहाँ पर आपके पास आता है tan b plus c upon two. और इसका दूसरा जो फॉर्म है, मैंने कहा था अगर आप इसकी वैल्यू पुट कर लेते हैं तो ये आ जाता है sir cot A by two जो बच जाता है वो, और ये इधर मल्टीप्लाई किया हुआ है, इसका मतलब b minus c upon b plus c, b minus c upon b plus c, B और सी ऑप्शन आपका राइट है।
चलो जी बताइए आगे वाला क्वेश्चन, ए बराबर पाँच है, बी बराबर सात है, साइन ए बराबर तीन बटे चार है, तब इस प्रकार के कितने ट्राइंगल पॉसिबल है, इस प्रकार के कितने ट्राइंगल पॉसिबल है जिसके अंदर साइड्स ये हो सकती है, साइड्स ये हो सकती है, बताओ। आप जवाब दो भाई क्वेश्चन का, देखें। हाँ जी जवाब दो, आपके पास ऐसे कितने ट्राइंगल पॉसिबल है, ऐसे कितने ट्राइंगल पॉसिबल है जब आपके पास ऐसा कॉन्फ़िगरेशन आ जाए, ऐसा कॉन्फ़िगरेशन अगर आ जाए, ए बराबर फाइव, बी बराबर सेवन आ जाए और साइन ए बराबर थ्री बाई फोर आ जाए, तो ऐसे कितने ट्राइंगल पॉसिबल है? तो आप कहोगे समझना कि सर इसके अंदर सबसे पहले ट्राइंगल पता करने के लिए sine A upon small A और sine B upon small B, ऐसा साइन ए बराबर आपके पास कितना है तीन बटे चार और स्मॉल ए बराबर कितना है पाँच, sine B upon small B की जो वैल्यू है वो है सात। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इक्कीस बटा कितना आएगा बीस। सर यहाँ से जब मैं इक्कीस के अंदर बीस का डिवाइड करूंगा ना, ये वाली वैल्यू सर ये तो एक से बड़ी है, जबकि साइन की वैल्यू वो हमेशा माइनस वन से लेकर प्लस वन के बीच में होती है, ये एक से बड़ा पॉसिबल ही नहीं है, तो ऐसा कॉन्फ़िगरेशन बिल्कुल पॉसिबल नहीं है और ऐसे ट्राइंगल सर बनेंगे ही नहीं, ऐसे ट्राइंगल बनेंगे नहीं। समझ गए बात को? तो बी ऑप्शन आपके पास इसका राइट होगा। लो जी सर, किसी ट्राइंगल के अंदर S minus A S minus B बराबर एस एस माइनस सी हो तो बताओ एंगल क्या होगा? सी का जो एंगल होगा वो आपके पास क्या होगा? फटाफट से बोलो जी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ गया है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आप बताइएगा कि एंगल सी जो होगा वो आपके पास क्या होगा जब ऐसी कंडीशन आ जाए तो, ऐसी कंडीशन आ जाए तो। तुक्के मत लगाओ, ध्यान से देखो क्वेश्चन को और फिर आंसर दो। हाँ तुक्के मत लगाओ क्वेश्चन में कि सर ऐसे क्वेश्चन के अंदर ये वाली फॉर्म आती कब है आपको पता हो तो, कि सर ये सारे के सारे ए बी सी जो तीनों साइड्स है वो आती है सर टेन में। इसका मतलब आपके पास टेन का जो फॉर्मूला होगा, टेन सी बाई टू का फॉर्मूला, वो यही तो होता है क्या कि सर एस माइनस बी, अच्छा अच्छा एस माइनस, सॉरी यहाँ पर होगा आपके पास कैपिटल, हाँ सही है C, S minus A, S minus A, S minus B upon आपके पास होता है एस एस माइनस सी। ये फॉर्मूला होता है किसका, टेन सी बाई टू का। अगर मैं यहाँ पर आप देखो कि इसका स्क्वायर करने के बाद में सब दोनों बराबर है, तो कौन सा एंगल इसको सेटिस्फाई करेगा कि सर सी बराबर 90 रख दो, सी बराबर अगर आप 90 रखोगे, भाई ये दोनों संख्याएँ बराबर है तो कैंसिल आउट करने से क्या आएगा, वन आएगा। तो इसका मतलब सी बाई टू बराबर क्या आएगा, ये आएगा आपके पास टेन फोर्टी फाइव आएगा। टेन सी बाई टू बराबर टेन फोर्टी फाइव, तो सी बराबर कितना, सी बराबर आएगा नाइन्टी, सी बराबर कितना आ जाएगा नाइन्टी, सी बराबर आ जाएगा नाइन्टी। ठीक है, पहला ऑप्शन राइट होगा, पहला ऑप्शन राइट है। ठीक है, हाँ आगे चलिए सर, एबीसी ट्राइंगल है कि कोण समांतर श्रेणी में हो, कोण अगर समांतर श्रेणी में हो तो कौन सी कंडीशन इसमें से सही होगी। त्रिभुज एबीसी के कोण समांतर श्रेणी में हो तो इसमें से कौन सी कंडीशन सही होगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एबीसी अगर समांतर श्रेणी में हो, एंगल अगर समांतर श्रेणी में हो तो क्या कंडीशन बनेगी, दिमाग लगाओ। और भाई साहब कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चन गलत हो जाए, लेकिन जब तक आप क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख देख कर भी क्वेश्चन को सीख रहे हैं ना, ये भी बहुत बड़ी बड़ी बात है, है ना, क्योंकि इतने क्वेश्चन आपको इसके अंदर कहीं भी नहीं मिलेंगे। आर एस अग्रवाल में तो ये चैप्टर है नहीं, लूसेंट वाले क्वेश्चन मैंने अधिकतर पूरे करवा दिए, ठीक है, और ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है जो मैंने कहीं से कबाड़े <laughs> चलो समझना कि सर जब एबीसी के कोण समांतर श्रेणी में है तो आपके पास ए बी और जो सी है ना वो आपके पास 30 60 और 90 होगा। 30 60 और 90 कर लिया अपन ने। इसके अंदर लगाओ फॉर्मूला कोस बी का कि सर कोस बी के बराबर होता है ए स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर माइनस का B square upon two A C, ये होता है। यहाँ पे बी के बराबर मैंने 60 लिखा तो कोस 60 और कोस 60 की वैल्यू एक बटा दो, एक बटा दो इंटू टू ए सी बराबर आपके पास ए स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इसे ये कटा देख लो, ए स्क्वायर बी स्क्वायर बराबर क्या आएगा आपके पास, बी स्क्वायर बराबर आएगा A square plus C square minus A C. ये ऑप्शन आपके पास सही आ गया। कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन राइट होगा सर, बी ऑप्शन राइट है बेटा, डी गलत है, डी गलत है, है ना, डी गलत है, देख लो। जब आपके पास एपी में होते हैं तो 30 60 और 90 मानते हैं अपन एंगल्स को, ठीक। आगे बढ़िए, लो जी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया, sine B upon sine A plus B, sine capital B upon A plus B जो आपके पास होगा वो किसके बराबर होगा ये बताइए। प्यार में कंजूसी है, हैं? प्यार में कंजूसी, चलो कोई बात नहीं सर। कि सर हम ये जानते हैं कि A plus B plus C जो होता है वो होता है सर 180 के बराबर। इसका मतलब सर ए प्लस बी जो होगा वो किसके बराबर होगा, 180 माइनस सी के बराबर, नीचे रख दो वैल्यू, तो ये आएगा सर साइन बी अपॉन यहाँ पे ए प्लस बी की जगह 180 माइनस सी लिखोगे, 180 माइनस थीटा, तो सर वो कौन सा क्वाड्रेंट, सेकंड, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन किसका, प्लस का, और क्या आ जाएगा आपके पास sine C, sine B upon sine C, इसका मतलब बी अपॉन सी इसका राइट आंसर है, बी अपॉन सी इसका राइट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन। ठीक है, बहुत बढ़िया सवाल था बेटा, बहुत बढ़िया वाला क्वेश्चन है ये। चलो आगे बढ़ता हूँ मैं, आगे बढ़ता हूँ। अगला सवाल ये रहा, अगला सवाल, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखें। अब इसमें तो सर सोल्व करना ही पड़ेगा आपको, इसमें तो सोल्व करना ही पड़ेगा आपको। कैसे करोगे? करो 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 फटाफट से देखिए कैसे करोगे इस क्वेश्चन को। चलो हिंट बता दूं मैं आपको। <laughs> अच्छा अल्ताफ राजा सुना दो। Sine A minus B upon sine A plus B है। अभी अभी मैंने आपको ये बताया था भाई ए प्लस बी के बराबर तो क्या लिख दिया जाएगा कि सर लिख दिया जाएगा साइन सी लिख दिया जाएगा। इतनी तो बात समझ में आ गई। ऊपर वाले में फॉर्मूला लगाना पड़ेगा किसका, साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। या फिर इसका एक लॉजिक ऐसा है, इसका एक लॉजिक आप ऐसा भी मान सकते हो कि अगर अपन ट्राइंगल मान लें 90 डिग्री का, है ना, ट्राइंगल मान ले और ट्राइंगल के अनुसार ही अपन साइड मान लें, तीन चार पाँच मान लिया, ए बी और सी मान लो यहाँ पे, ऐसा मान लो, ठीक है, ताकि वैल्यू आप ढंग से कैलकुलेट कर रहा हो। ये 90 मान लिया, इसके अंदर एक 30 मान लो, अच्छा 30 तो मान नहीं सकते ना, चलो जी 30 मान सकते हैं क्या, 30 नहीं मान सकते, इसके केस में तो साइड्स अपने को अलग अलग माननी पड़ेगी। चलो इसको आप ऐसा करो, इसको भी चार मान लो, इसमें एंगल 45 मान लो, अच्छा वो जीरो हो जाएगा बी और सी अगर आप मानोगे तो, चलो चल जाएगा, आराम से काम चल जाएगा। ये 45 45 मान लिया अपन ने, चार चार और ये हो जाएगा चार रूट दो हो जाएगा, सही है ये। अब करके देख सकते हो आप, ये वाली वैल्यूज पुट करके चेक कर लो, उससे भी बैठ जाएगा शायद, है ना। और दूसरा तरीका ये है कि या तो आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा साइन ए माइनस बी का, क्या कि sir sine A cos B minus cos A sine B, ये जनरल तरीका है। और नीचे आपके पास क्या है, साइन सी है ऐसा। अब यहाँ पे साइन ए तो क्या होगा, स्मॉल ए के बराबर, इंटू कोस बी किसके बराबर होगा, कोस बी होगा आपके पास ए स्क्वायर प्लस का C square, A square plus C square minus B square upon होगा आपका टू ए सी के बराबर होगा। दूसरा वाला साइन बी जो होगा स्मॉल बी के बराबर, और कोस ए होगा आपके पास बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर माइनस का A square upon two B C होगा, ठीक है। नीचे क्या है आपके पास सी, ऐसे करना पड़ेगा। ये बी से आपका बी कैंसिल हो गया, ये ए से आपका ए कैंसिल हो गया, और ये जो नीचे टू सी आएगा वो आपका इस टू सी से मल्टीप्लाई होकर टू सी स्क्वायर। ऊपर वाले को जब आप माइनस से मल्टीप्लाई करोगे, ये माइनस का सी स्क्वायर इस सी स्क्वायर से कैंसिल, ये माइनस का बी स्क्वायर और माइनस का B square minus two B square, मतलब आ जाएगा टू ए स्क्वायर माइनस का two B square upon two C square, मतलब A square minus B square upon C square, A square minus B square upon C square. तो पहला ऑप्शन आपके पास सही है, ठीक है। हाँ पहला ऑप्शन आपके पास इस क्वेश्चन का राइट है। अब देख लेना, आप सॉल्यूशन पुट करके आपको देखने पड़ते हैं या फिर आप साइड्स मान के फिर करो। चलो जी आगे वाला क्वेश्चन ये रहा, आगे वाला क्वेश्चन, बेटा जब अपन पहली बार कोई भी चीज को करते हैं ना, पहली बार ये प्रॉपर्टीज ऑफ ट्राइंगल वैसे ही बहुत भयंकर चैप्टर है ना, और पहली बार में अगर अपन कोई भी चैप्टर करने जाते हैं वो लेंथी लगता है। जब अपन इसको दूसरी बार उठाएँगे ना तो फॉर्मूला क्लिक हो जाएगा दिमाग में कि यार हमने उस टाइम पर ये लगाया था, अपने आप ही फॉर्मूले लगेंगे, ठीक है ना। हाँ अपने आप ही लगेंगे फॉर्मूले, पहली बार में सब कुछ लेंथी लगता है। चलो जी अब ये तो जवाब दे दो क्या होगा, ये जवाब दो क्या होगा, एंगल बी क्या होगा, सी बोल रही है पब्लिक। चलो क्या बात है कि सर ये आपके पास C square plus A square minus का बी स्क्वायर, इस ए सी का कर दो इधर डिवाइड, तो बराबर में कितना बचा आपका, वन बचा। अरे सही है, तो ए सी का डिवाइड कर दिया तो वन बच गया। आप क्या करो, टू से नीचे मल्टीप्लाई कर दो कि सर ये फॉर्मूला किसका बन गया, ये तो सर जाना पहचाना है कोस बी का, कोस बी का फॉर्मूला बन गया। कोस बी बराबर वन बाई टू है, इसका मतलब बी बराबर आपके पास पाई बाई थ्री आ जाएगा, पाई बाई थ्री आ जाएगा। अब तो सही है। हाँ सर ऐसे कराओ ना, लल्लू लल्लू क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल सिंपल कराओ हमारे को तो तब मजा आएगा। चलो आगे चलो। लो भाई साहब आगे फॉर्मूला आपके पास आ गया है आपकी स्क्रीन पर, देखिएगा जरा, देखिएगा ये क्वेश्चन आपके पास किस तरीके से होगा। हाँ जी करो, लगाओ दिमाग, अब लगाओ कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, लगाओ देखिए कितना दिमाग लगाते हो। सी बोलती माधुरी है। <laughs> अच्छा देखना जरा, देखिएगा देखिएगा देखिएगा, समझिएगा कि सर ए के बराबर में क्या लिख सकता हूँ, कि सर ए के बराबर आप लिख सकते हो के साइन कैपिटल ए लिख सकते हो। कोई डाउट किसी बच्चे को? सर ये तो साइन ए फॉर्मूला उससे लिख दिया, लिख सकते हैं। सर ये जो ए है इस ए को मैं क्या ऐसा लिख सकता हूँ क्या, pi minus A plus B लिख सकता हूँ क्या, pi minus A plus B लिख सकता हूँ क्या? अरे सही है क्या, sorry pi minus B plus C लिख सकता हूँ क्या? अरे लिख सकता हूँ भाई, A plus B plus C बराबर पाई होता है ना। और सर पाई माइनस ये थीटा, इसका मतलब इस पूरे को थीटा माना तो ये तो सेकंड क्वाड्रेंट का है, इसका मतलब सर ये तो साइन बी प्लस सी आ जाएगा। बोलो आया? अरे साइन बी प्लस सी लिख सकते हैं? अरे प्रोजेक्शन मत लगाओ इसमें, ऐसे ही कर लो। तो यहाँ पे आप देखो ए की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन बी प्लस सी। ए की जगह लिखा मैंने क्या, साइन बी प्लस सी, और इंटू आपके पास क्या है, साइन बी माइनस का सी। दूसरे वाले में बी की जगह अगर मैं लिखूँगा तो क्या आएगा, सी प्लस का ए, और ये वाला क्या आएगा, साइन सी माइनस ए। तो ये सब आपको फॉर्मूले बता रखे हैं सर, क्या कि sine A plus B sine A minus B, ये होता है साइन स्क्वायर बी माइनस का sine square C, sine square B minus sine square C. और दूसरा वाला कि सर दूसरा वाला होता है साइन स्क्वायर सी माइनस का साइन स्क्वायर ए, और तीसरा वाला भी ऐसा ही, सबका काम खत्म और जीरो आंसर आपके पास आ जाएगा। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन राइट आंसर। बोलो आया सही है क्या?
चलो आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। लो जी सर, अगला क्वेश्चन। अरे अगला क्वेश्चन आ चुका भाई। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही साधारण क्वेश्चन। चलो जी जवाब दीजिए, क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर? लगाओ दिमाग। <laughs> अच्छा भगवान के दया से तुक्के के अंदर करेक्ट हो गए। चलो जी देखो बेटा, यहाँ पे थोड़ा सा समझने की बात है कि यहाँ पर आपके पास इस क्वेश्चन का थोड़ा सा घुमाया हुआ क्वेश्चन है। समझना बात को कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना ये वाला, इसको अपन ऐसा लिखते हैं कि ए प्लस सी प्लस का बी लिखा मैंने, इसको ब्रैकेट के अंदर मान लिया मैंने, ऐसा मान लिया A plus C plus B. और दूसरे वाले को क्या माना मैंने, उसको मान लिया ए प्लस सी माइनस का बी मान लिया, ऐसा मान लिया A plus C plus B और A plus C minus B. इसका मतलब दोनों का प्रोडक्ट क्या हो गया, A square minus B square. इसका मतलब आपके पास ए प्लस सी का होल स्क्वायर माइनस का B square. A plus C का होल स्क्वायर करोगे तो ए स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर प्लस का टू ए सी माइनस आपके पास बी स्क्वायर। अरे बैठ गया काम। और उधर सर क्या दे रखा है, थ्री ए सी। अरे सर घुमा दिया आपने तो, अरे लो जी, अरे लो बेटा आ गया। ए सी का डिवाइड करते हैं आपके पास वापस वही कितना आ गया, साठ आ गया। किसकी वैल्यू, बी की वैल्यू, बी की वैल्यू आपके पास साठ आ गई, बी की वैल्यू साठ आ गई है। <laughs> अरे आया कि नहीं आया? हाँ, ऐसे क्वेश्चन के अंदर भी हमेशा साठ आता है। चलो भाई लो जी, आगे वाला क्वेश्चन, आगे वाला क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन से बचे हुए हैं, चलो बताओ इस क्वेश्चन का जवाब देना। कोसेक ए, कोसेक ए बराबर साइन बी कोस सी और कोस बी साइन सी। जरा समझो क्वेश्चन को और उसके बाद में जवाब देना, थोड़ा सा घुमाया हुआ है, उतारो मेकअप फटाफट से। बोलो भाई बताओ क्या होगा क्वेश्चन का सही आंसर। समझना बात को कि सर कोसेक ए को लिख देंगे क्या, कोसेक ए को लिख देंगे नीचे साइन ए, अरे सही, sine B cos C cos B sine C, इसका मतलब क्या कि साइन बी प्लस सी, क्या sine B plus C upon क्या साइन ए। अरे भाई साहब आ गया। अरे देखो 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 ध्यान से, इस बी प्लस सी की जगह ये फॉर्मूला बन रहा है sine A, A plus B वाला, तो साइन बी प्लस सी की जगह अपन क्या लिखेंगे, पाई माइनस ए लिखेंगे, पाई माइनस ए, तो sine pi minus A sine A sine A से कैंसिल और क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। सी ऑप्शन राइट है, सी ऑप्शन राइट है। अगला सवाल ये रहा, एक त्रिभुज के कोण एक अनुपात दो अनुपात सात में हो तो उस त्रिभुज की सबसे बड़ी और सबसे छोटी भुजाओं का अनुपात। एक बार ये देख लेना कि आपके पास ये जो एंगल्स आते हैं वो कितने कितने आते हैं, है ना, इसको समझ लेना, एंगल्स कितने कितने आते हैं, एंगल्स को समझना है। क्या इसकी वैल्यू तुम्हारे को पता है क्या? एक अनुपात दो अनुपात तीन मतलब एक आएगा अट्ठारह डिग्री आएगा, है ना, अट्ठारह आएगा। अट्ठारह की वैल्यू आपको पता होगी। जरा समझना कि सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़ी भुजा जिसका अनुपात सबसे बड़ा है वो सबसे बड़ी आएगी, जिसका एंगल सबसे बड़ा है उसके सामने की भुजा सबसे बड़ी। तो रेशियो है एंगल्स का one ratio two ratio seven, तो एंगल सबसे बड़ा जिसका रेशियो सबसे बड़ा है, ये सबसे बड़ा रेशियो। तो सर आपको 180 को इस रेशियो में डिवाइड करना पड़ेगा, तो सबसे जो आपके पास बड़ा वाला एंगल आएगा, ग्रेटेस्ट एंगल वो आएगा, उस बड़े वाले एंगल का रेशियो नीचे तीनों का योग, तीनों का योग करोगे तो कितना 10 और इंटू आपके पास 180 आ जाएगा। इसका मतलब आपके पास कितना आ जाएगा, देख लो मल्टीप्लाई करके, 18 को 7 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास 126 आ जाएगा। 126 डिग्री आया सबसे बड़ा एंगल। सबसे छोटा स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा जो आएगा उसका रेशियो कितना है, जो सबसे छोटा रेशियो है one upon total ratio, ratio का सम कितना 10 और इंटू वन एट्टी। इसका मतलब आपके पास सबसे छोटा कितना आएगा, 18 डिग्री आएगा। तो आपके पास जो साइड्स का रेशियो आएगा वो भी यही आएगा, साइन 126 बटे साइन 18। साइन 126 को क्या लिखा जाएगा, इसको लिखा जाएगा 90 प्लस छब्बीस, इसका मतलब आप क्या लिख सकते हो, कोस छत्तीस, कोस छत्तीस बटे साइन अट्ठारह, कोस छत्तीस बटे साइन अट्ठारह, कोस छत्तीस बटे साइन अट्ठारह, कोस छत्तीस बटे साइन अट्ठारह। सही है क्या? सी ऑप्शन आएगा भाई, सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। क्यों? क्योंकि साइन अट्ठारह की वैल्यू में अंडर रूट पांच माइनस एक आता है और वो अंडर रूट पांच माइनस एक नीचे आएगा और नीचे वो इसी ऑप्शन में। सही है बिल्कुल। चलो भाई साहब आगे चलिए। Cos A upon A, cos B upon B और cos C upon small C है, तो इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, जरा देखिएगा। चलो होमवर्क के लिए दे देते हैं क्वेश्चन, इसके अलावा एक ही क्वेश्चन और बचा हुआ है, तो ये होमवर्क के लिए क्वेश्चन दे देता हूं मैं भाई तुम्हारे को, है ना। चलो जी आज इतने ही करवाएंगे। अब इस चैप्टर के क्वेश्चन कंप्लीट है। होमवर्क का पहला क्वेश्चन है, होमवर्क का पहला question cos A upon A, cos B upon small B, cos C upon small C. कैसे करोगे? आपके पास उपाय है बहुत सारे कि सर कैसे करें, कोसाइन फॉर्मूला लगा लो, है कोसाइन फॉर्मूला अगर नहीं लगाते हो तो और भी बढ़िया उपाय है।
क्या है सर, वो ढूंढना पड़ेगा आपको, है ना। चलो जी, वैसे कोसाइन फॉर्मूला लगा लेना, नहीं अगर आप कोसाइन फॉर्मूला नहीं लगाते हो तो एक लॉजिक बता देता हूँ। इसके अंदर आप एलसीएम ले लो, है ना, लॉजिक एलसीएम ले लो, तो ये आएगा आपके पास क्या, B C cos A plus ये आएगा आपके पास क्या, ए सी कोस बी आ जाएगा, और प्लस आपके पास क्या आ जाएगा, ए बी कोस सी। लो जी, आधा तो मैंने बता दिया, लो ए बी सी, समझ जाओ बात को। अब कोसाइन फॉर्मूला लगा लेना, कोस ए का, कोस बी का और कोस सी का, और डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। मैं देख लेता हूं, देखिए कौन सा भाई सबसे पहले आंसर देगा, है ना। होमवर्क का क्वेश्चन है, क्लास सेव होने के बाद में। अगला सवाल, ये भी आपके पास होमवर्क का क्वेश्चन है। होमवर्क का मैं हेल्प करूंगा बिल्कुल आपकी। चलो यार ये होमवर्क का नहीं देते हैं क्योंकि ये आप कर नहीं पाओगे, कर नहीं पाओगे, समझ लो पहले इस क्वेश्चन को समझो, है ना। कि सर ये जो सी है ना, इसकी वैल्यू मैं रखूंगा इन दोनों की वैल्यू, जरा समझो कि कैसे, कि sir A plus B plus C जो है ना वो 180 के बराबर। अगर मैं सर सी की वैल्यू निकालूं तो सर 180 माइनस ए प्लस का बी, ऐसा। अगर मैं लगाता हूं सर इसके साथ में कोस, तो यहां पे भी कोस आएगा। तो सर कोस 180 माइनस थीटा, तो वो होता है क्या, माइनस का कोस ए प्लस बी, ऐसा होगा, माइनस का कोस ए प्लस बी होगा। तो यहां पे कोस सी की जो वैल्यू है ना, कोस सी की वैल्यू वो रखेंगे minus cos A plus B, इसका मतलब वन, ये माइनस यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस, तो कोस ए माइनस का बी और इंटू कोस ए प्लस का बी, ऐसा आपके पास आएगा। Cos A minus B cos A plus B, one minus यहां पर है आपके पास कोस ए माइनस का सी और क्या आएगा, कोस ए प्लस का सी आएगा। लो जी, अब बैठ गया सवाल, अब बिल्कुल बैठ गया क्या। अब भी, भी फॉर्मूला और बता देता हूं, इन दोनों को प्रोडक्ट करने से फॉर्मूला आएगा, और वो क्या आता है, वो आता है कोस स्क्वायर ए, लिख देता हूं formula, one minus cos square A minus होता है sine square B, cos square A minus sine square B, और इन दोनों का फॉर्मूला होगा आपके पास क्या, cos square A minus cos square A minus sine square C. अब तो कर लो यार, क्या बच्चे की जान ही लोगे, कर लोगे अब तो, है ना। माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करना, one minus cos square sine square बन जाएगा, और साइन स्क्वायर ए की वैल्यू ए स्क्वायर माइनस का A square plus B square upon A square plus C square. Option आएगा डी ऑप्शन, हाँ डी ऑप्शन, बिल्कुल डी ऑप्शन आएगा। चलो जी, अच्छा कोई पूरे हो गए क्वेश्चन, पूरे हो गए भाई साहब, पूरे हो गए। एक क्वेश्चन दिया है होमवर्क के लिए, अब उसका तो आंसर दे देना, ठीक है ना। इतनी तो लाज रख लेना यार, इतने सारे क्वेश्चन करवा दिए, एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दिया है और उसका आंसर जब क्लास सेव हो जाए तब कमेंट कर देना, वो भी मैंने पूरा का पूरा बता दिया है, ठीक है। चलो डाउट के लिए करते हैं सर, जुगाड़ करते हैं, कुछ ना कुछ तो करेंगे ही आपके लिए, सारे दिन क्लासें होती है, ठीक है। जुगाड़ जरूर करेंगे आपके लिए, नई साल पे हो सकता है कोई बड़ा अपडेट आपको मिल जाए। चलो जी, आपका प्यार एंड सपोर्ट क्लास के अंदर, इस क्लास को सेव होने के बाद में कमेंट बॉक्स में दिख जाना चाहिए। मिलता हूं आपसे कल की क्लास में, मेरे जस्ट बाद में संजय सर की क्लास आएगी और बहुत ही धमाकेदार अंदाज में, ठीक है। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।
माँ तो।